फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुजराती स्टाइल Methi Na Muthiya, जो हम दो अलग अंदाज में बताएंगे। एक तो रेगुलर muthiya जो बनाते हैं मेथी का वो बताऊंगी, और दूसरा जो बताऊंगी वो goli muthiya। एक ही डग में से हम दोनों ही muthiya बनाएंगे, लेकिन दोनों ही अलग अंदाज में बनाएंगे तो खाने में मज़ा आएगी। Hey all of you, welcome to my cooking vlog. I hope you all are doing well. तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो रेसिपी के लिए पहले हमने यहाँ पे अदरक, मिर्ची और लहसुन ले लिया है। तो तीनों को मैं अच्छे से छीलकर साफ़ करके कूट लूँगी। और देखिए हमने ले लिया है मेथी, जिसे मैंने अच्छे से साफ़ करके चॉप कर कर लिया था और उसे वॉश कर लिया है अच्छे से। अब हम यहाँ पे आटा लगाएंगे। तो आटा लगाने के लिए पहले हम यहाँ पे ले लेंगे मेथी। तो मेथी हमने यहाँ पे एक कप आटा लेना है हमें, तो उसके सामने हमें दो कप मेथी लेनी है। इस मेजर से हमें चलना है। तो मैं यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे तीन कप आटा लेने वाली हूँ, तो मैं यहाँ पे छः कप मेथी ले रही हूँ। तो मेज़रमेंट का आप प्रॉपर से ध्यान रखोगे तो आपके muthiya बहुत ही अच्छे बन पाएंगे। तो इस प्रकार से मैंने छः छः कप यहाँ पे मेथी ले ली है। और इसके अंदर आप चाहो तो धनिया पत्ती आप एक कप ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे अकेले मेथी का ही बना रही हूँ, तो मैं वो सारी चीज़ें ऐड नहीं कर रही हूँ। और बातें करते करते मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। अदरक, मिर्ची, लहसुन जो मैंने बताई थी उसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है और मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है स्वाद अनुसार। हम यहाँ पे गुड़ डालेंगे, आप चाहो तो यहाँ पे आप शक्कर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा हेल्दी वाला बना रही हूँ, इसलिए मैं हमेशा गुड़ का ही इस्तेमाल करती हूँ। और गुड़ का स्वाद भी यहाँ पे बहुत अच्छा आता है, तो मैं यहाँ पे गुड़ डाल रही हूँ। उसके बाद हमने यहाँ पे डाल दिया है हल्दी। तो यहाँ पे कलर के लिए हल्दी हमें अच्छे से डालनी होती है। फिर डाल दिया हमने लाल मिर्च स्वाद अनुसार। हमने आगे हरी मिर्च भी डाली हुई है, तो उस प्रकार से हमें डालना है। और यहाँ पे हमने डाल दिया है ज़ीरा थोड़ा सा। उसके बाद डाल देंगे हम अजवाइन, हाथों से क्रश करके डालेंगे। और थोड़ा सा मैंने एक चम्मच यहाँ पे डाल दिया है धनिया पत्ती का, धनिया जीरा का जो पाउडर आता है वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालना है ताकि उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए उसके अंदर। देखिए इस प्रकार से हमें ये सारे मसाले इसके अंदर ऐड कर देने हैं। वैसे तो नॉर्मल muthiya जब बनाते हैं तो सब ये सारी चीज़ें हम आटे के अंदर डालते हैं, तो हम यहाँ पे कुछ अल-, कुछ अलग प्रकार से बना रहे हैं। तो इस प्रकार से हम पहले मेथी के अंदर सारा मसाला ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हमने डाल दिया है कस्तूरी मेथी, जो हाथों से हमने क्रश करके डाली है। उसके बाद मोयन के लिए यहाँ पे हमने डाल दिया है ऑयल। तो ऑयल यहाँ पे एक कप के अंदर एक चम्मच जाएगा, तो यहाँ पे मैंने तीन कप लिया है।
तो मैंने उस प्रकार से ऑयल डाल दिया है। और ये सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और ऑयल वाला हाथ हमारा हो तो हमें ये पैट यहाँ पे हमें muthiya भी स्टीम करने के लिए चाहिए होगा, तो वो बर्तन भी मैंने ग्रीस कर लिया है। देखिए अब इस मेथी को हमें अच्छे से मसल मसल कर मिक्स करना है ताकि मसाला जो है सारा एक दूसरे के अंदर मिक्स हो जाए और उसके अंदर जो भी मॉइस्चर हो वो निकल जाए। मॉइस्चर बाहर आएगा तो उसी में हम अपना आटा लगाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे गेहूं का आटा ले लिया है जो है दरदरा वाला। देखिए मैंने आटे के अंदर माचिस की तीली डाल रखी थी ताकि उसके अंदर कुछ भी कीड़े वगैरह ना लगे। मैंने पहले भी ये टिप्स बताई थी आप लोगों को, अगर आप ये फॉलो करोगे तो आपके, आपका जो आटा होता है कभी भी बिगड़ेगा नहीं, उसके अंदर कुछ पड़ेगा नहीं। देखिए इस प्रकार से मैंने यहाँ पे तीन कप आटा ले लिया है। अगर आपके पास ये मोटा वाला आटा पिसा हुआ नहीं है तो आप एक कप आटा नॉर्मल वाला आटा लें और उसके अंदर दो चम्मच सूजी डाल दें तो भी आप इस प्रकार से बना पाओगे। देखिए यहाँ पे एक कप आटे के सामने दो चम्मच हमें बेसन लेना है। तो मैंने जिस प्रकार से लिया है उस प्रकार से मैंने बेसन सेट करके ले लिया है। देखिए अब ये सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करते जाना है अंदर और मसलते हुए मिक्स करना है। देखिए ये जो है मीठा सोडा है, मैं डायरेक्ट ऐसे ही साथ साथ डाल सकती थी, लेकिन मैं आपको बताने के लिए चुटकियों में पकड़ कर डाल रही हूँ ताकि आपको समझ में आए। एक कप आटे के सामने हमें दो चुटकी सोडा डालना होता है, तो मैंने यहाँ पे तीन कप डाला है, तो उस प्रकार से मैंने छः चुटकी सोडा इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब सारी चीज़ों को हमें मसलते हुए मिक्स करना है और हमें यहाँ पे डो लगाना है muthiya का। वैसे फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी रेसिपी को लाइक करना ना भूले, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे सेट करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए इस प्रकार से हमें मिक्स करते जाना है और ऐड करते जाना। इसके अंदर हमें पानी का यूज़ नहीं करना है। देखिए इस प्रकार से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा खटाई के लिए नींबू का रस। नींबू का रस हम यहाँ पे ऐड करेंगे और फिर, फिर उससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि यहाँ पे जो हमने गुड़ डाला था तो यहाँ पे खटाई और मीठेपन का बैलेंस हो जाए, तभी हमारा मुठे का टेस्ट अच्छा आएगा।
तो यहाँ पे मैंने आधा नींबू डाला है। नींबू मेरे पास थोड़ा बड़ा वाला था इसलिए मैंने आधा ही डाला है। आप चाहो तो छोटा वाला हो तो आप पूरा एक डाल सकते हो। इस प्रकार से मिक्स कर लेना है और उसे मसलना है। पानी हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है यहाँ पे। देखिए इस प्रकार से मिक्स कर लेना है और डो को हमें लगा लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा कर्ड भी यूज़ करने वाली हूँ। वैसे कर्ड ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो, अगर ना चाहो तो आप उसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा पसंद करती हूँ इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा कर्ड यूज़ करूँगी। और फिर आटे को हम अच्छे से मसलेंगे और डो लगाएंगे। वैसे अगर आप कर्ड यूज़ करोगे तो थोड़ा ये सॉगी ज़्यादा हो जाएगा और हाथ में थोड़ा चिपकेगा, लेकिन अगर आप कर्ड नहीं डालोगे तो वो चिपकेगा नहीं और गोली अच्छे से बन पाएगी। जो हम बताने वाले हैं गोली muthiya, वो उसकी गोलियां अच्छे से बन पाएगी। लेकिन मैं पसंद करती हूँ, भले ही हाथ में चिपके, लेकिन मुझे उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो मैं यहाँ पे ऐड करती हूँ। उससे muthiya भी थोड़े अच्छे सॉफ्ट बनते हैं। तो मैं इस प्रकार से गोली बना लेती हूँ और फिर उसे हमें एक डिश के अंदर बनाकर रख लेना है। उसके बाद हमें उसे स्टीम करना है। वैसे फ्रेंड्स, आप लोग अगर आप एफ बी पेज पर और इंस्टा पे देख रहे हो मेरी इस रेसिपी को, तो आप लोग वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। देखिए इस प्रकार से हमें गोली बना लेनी है। वैसे फ्रेंड्स, किस किस को ये muthiya पसंद है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। देखिए इस प्रकार से सारे muthiya हमें तैयार कर लेने हैं और एक स्टीमर के अंदर हमें इसे स्टीम कर लेना है। अगर आपके पास स्टीमर ना हो तो आप नॉर्मल वाले पतीले के अंदर भी आप इसे स्टीम कर सकते हो, नॉर्मल कुकर के अंदर भी आप इसे स्टीम कर सकते हो। और ये फटाफट से स्टीम हो जाता है। इसे स्टीम करने में भी बहुत देर नहीं लगती क्योंकि ये छोटे-छोटे गोले होते तो फटफट फटाफट हो जाता है। देखिए ये स्टीम होने को है, तो अभी मैं इसे बंद करके फिर से दो मिनट चलाऊंगी। हो चुका है वैसे, देखिए हो ही गया है। तो अब इसे मैं निकाल लूँगी और उसे साइड पर रख दूँगी। और इसी स्टीमर के अंदर जो हमने बैटर दूसरा साइड पर रखा था उसमें से हम नॉर्मल muthiya भी बना लेंगे और इसी के अंदर स्टीम कर लेंगे। देखिए ये muthiya रेडी हो चुका है। तो अभी इसी स्टीमर के अंदर हम नॉर्मल muthiya जो हम बनाएंगे वो भी इसके अंदर स्टीम करने के लिए रख देंगे। देखिए, और muthiya की साइज़ आप कितनी बना रहे हो, बड़ी छोटी, उस प्रकार से आपको स्टीम करने में समय लगेगा। समय आप अपने अनुसार, वैसे नॉर्मल muthiya बनाओ तो पंद्रह मिनट आपको स्टीम करने के लिए लगता है, लेकिन अभी और, और थोड़ा मोटा बनाओगे तो थोड़ा देर और लग सकता है, और इससे भी थोड़ा पतला बनाओगे तो और भी कम समय भी लग सकता है। तो इस प्रकार से हमें muthiya को तैयार कर लेना है और पंद्रह मिनट के लिए इसे हम स्टीम कर लेंगे और फिर उसे खोलकर चेक कर लेंगे ताकि हमें समझ में आ जाए कि ये कुक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इस प्रकार से हमें स्टीम कर लेना है। देखिए अभी गोली muthiya हमारा तैयार हो चुका है, तो अब हम उसे भी फ्राई कर लेते हैं। देखिए उसके अंदर भी हम तड़का लगा लेते हैं। देखिए इस प्रकार से हमें ऑयल डाल देना है। यहाँ पे चार से पाँच चम्मच यहाँ पे हमने ऑयल डाला है। उसके अंदर मस्टर्ड सीड डाल दी है। राई तड़कने लगे तो हम इसके अंदर कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च वैसे ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे कड़ी पत्ता भी आप डाल सकते हो अगर हो तो। मेरे पास अभी नहीं था अवेलेबल तो मैं नहीं डाल रही हूँ। और यहाँ पे थोड़ा सा हमें हींग डाल देना है। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसके अंदर, तो हम हींग तो हमेशा डालते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट डाला है और फिर मैंने इस, इसके अंदर गोली muthiya डालकर मिक्स कर लिया है। देखिए यहाँ पे तिल तो रह ही गया था, तो तिल भी हमें ऐड करना है। तिल से तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और क्रंचीनेस बहुत अच्छी लगती है इसके अंदर। तो ये तिल हमेशा हमें डालना है। तो तिल डालने के बाद हम यहाँ पे muthiya डाल देंगे और muthiya को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो तैयार हो जाएगा हमारा goli muthiya, जो हम लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं, टिफ़िन बॉक्स में बच्चों को दे सकते हैं। अगर हम वर्किंग वूमन हैं तो हम भी ले जा सकते हैं। वैसे ये वन पॉट मील है तो आप नाइट के डिनर में भी आप इसे बना सकते हो, ये सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हो, जब चाहो तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। वैसे आप इसे बनाकर फ्रिज के अंदर भी रख सकते हो और जब चाहो तब आप इसके अंदर तड़का लगाकर सर्व कर सकते हो गर्मा गर्म। बहुत ही मज़ा आती है खाने में। ये चाय के संग भी बहुत अच्छा लगता है ये muthiya. और ये बनाया ही अलग, बनाया ही है अलग अंदाज में, तो बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। मेरे बेटे को, वेद को ये बहुत ही पसंद है, वो लंच बॉक्स में भी ये ले जाता है और खुशी-खुशी खा लेता है। बहुत मज़ा आती है उसे ये खाने में। तो आप इस प्रकार से goli muthiya बना सकते हो। तो ये हमारा goli muthiya पाँच मिनट के अंदर कुक हो चुका है। देखिए बहुत ही अच्छा बना है ये muthiya और खाने में बहुत ही लाजवाब है और सॉफ्ट भी बहुत अच्छा बनाया है, बना है। तो हम इसे तोड़ के भी दिखाएंगे। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा शुगर पाउडर ऐड कर दिया है लास्ट में, ताकि इसके अंदर जो हमने खटाई डाली थी उसका बैलेंस अच्छे से हो जाए और उसका टेस्ट बहुत अच्छा आए। इसके वैसे भी ये है तो गुजरातियों का खाना, तो इसके अंदर शुगर तो डलता ही है। शुगर अच्छे से होगा ही हमारे गुजराती के खाने में, तो ही टेस्ट अच्छा आएगा। तो देखिए इस प्रकार से हमारा goli muthiya बनकर तैयार हो चुका है। देखिए मैं इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ आपको, आप देख सकते हो कितने अच्छे बने हैं। तो मैं इसे तोड़ूंगी तो आपको समझ में भी आ जाएगा कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं और कितने अच्छे हैं। देखिए ये तोड़ते हैं तो कितने सॉफ्ट दिख रहे हैं। देखिए आप देख सकते हो, खाने में भी इतने ही मज़ेदार है।
देखिए अब हमारे ये नॉर्मल वाले मुठिए भी बनकर तैयार हो चुके हैं। ये भी कितने फूल चुके हैं। देखिए जब भी आप ये बनाओ ना तो ये जो मीठा सोडा आप डालो उसका हमेशा ध्यान रखना। मैंने बताया उसी प्रकार से डालना, ज़्यादा डालोगे तो आपके मुठिए जो है लाल बन जाएंगे और टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे, तो अच्छे नहीं बन पाएंगे। तो उसका हमेशा हमें ध्यान रखना होता है। तो मेज़रमेंट हमेशा आप प्रॉपर से लो तो मज़ा आएगी खाने में और बनाने में, दोनों में ही। तो देखिए हमारी ये मुठिए भी रेडी हो चुके हैं। तो अब हम इस मुठिए को थोड़ा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसके अंदर कट लगाएंगे। तो धीरे धीरे से हमें इसे अच्छे से जिस भी शेप में चाहो आप उस प्रकार से कट लगा सकते हो। तो मैंने अभी इसके अंदर कट लगा दिया है। गोली muthiya तो हमारा रेडी हो ही चुका है, तो उसे हमने साइड पे रख दिया है। अब इसे हम कट करके इसके अंदर भी हम तड़का लगा लेंगे। तो अभी इसके अंदर तड़का लगाने के लिए हमने लहसुन भी चॉप करके रखा है। इसके अंदर हम तड़के के अंदर लहसुन डालेंगे। तो ये नॉर्मल muthiya है गुजरातियों का, तो हमारे यहाँ गुजराती muthiya के अंदर लहसुन हमेशा चॉप करके डाली जाती है, तो हम इसके अंदर वही डालेंगे। तो देखिए हमने ऑयल भी रख दिया है, बर्तन भी हमने दूसरा नहीं बिगाड़ा, जिसके अंदर हमने स्टीम किया था उसी को धोकर उसी के अंदर हमने तड़का लगाया है। देखिए अब ऑयल गर्म हो जाए तो मस्टर्ड सीड डाल दी और मस्टर्ड सीड तड़कने लगे तो हम इसके अंदर इसके अंदर हम लहसुन जो हमने चॉप करके रखी हुई थी वो डाल देंगे। लहसुन का टेस्ट इसके अंदर बहुत अच्छा लगता है, तो यहाँ पे लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा चॉप किया हुआ, तो बहुत मज़ा आएगी। अब ये अच्छे से सीख जाए तो हम इसके अंदर तिल डाल देंगे और फिर उसके अंदर muthiya डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसे थोड़ा स्टीम कर लेंगे, फिर से गर्म करेंगे तो ये तड़का जो है हमारे muthiya के अंदर चढ़ जाएगा, तो खाने में बहुत ही मज़ा आएगी। देखिए अभी इसके अंदर हम डाल देंगे muthiya और muthiya को अच्छे से हिला लेंगे। और muthiya को जब भी आप डालो और हिलाओ तो हल्के हाथों से ही हमें हिलाना है, ज़्यादा हमें इसके अंदर हार्ड हाथों से नहीं हिलाना है, वरना muthiya बिखर जाएगा। तो दिखने में, खाने में तो मज़ा आएगी लेकिन दिखने में मज़ा नहीं आएगी, इसलिए हल्के हाथों से ही हमें मिक्स करना है। इसके अंदर हम चाहो तो यहाँ पे फ्रेश कोकोनट जाता है उसे हम घिस कर डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा शुगर पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट ही मैं डाल रही हूँ, क्योंकि मेरे पास फ्रेश कोकोनट नहीं है तो मैं वही डाल रही हूँ। अगर फ्रेश हो और वो आप डालो तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और देखने में भी बहुत उसका अच्छा लुक आता है फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, कहाँ कहाँ से आप मेरी रेसिपी को देख रहे हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। वैसे आप लोग अगर कमेंट करोगे मेरी इस रेसिपी में तो मुझे बहुत ही मज़ा आएगी, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आपका कमेंट्स जो होता है और लाइक जो होती है मुझे मोटिवेट करती है नए वीडियो लाने के लिए। तो देखिए हमारा ये muthiya भी बनकर तैयार है, कितना लाजवाब दिख रहा है। और ये विंटर का स्पेशल फूड है। विंटर के अंदर मेथी बहुत ही आ रही होती है फ्रेश फ्रेश, तो हमें इस प्रकार से muthiya बनाने होते हैं। देखिए साइड बाय साइड मैंने चाय भी बनाने के लिए रख दी है, क्योंकि <laughs> हमारे यहाँ ये muthiya चाय के संग बहुत मज़ा आती है खाने में। और मेरे हस्बैंड को तो पर्सनली चाय चाहिए ही इसके साथ, तो मैंने चाय भी बना ली है। और इस प्रकार से मैंने यहाँ पे muthiya भी सर्व कर रही हूँ। देख सकते हो आप कितने अच्छे muthiya बनकर तैयार हुए हैं। तो दोनों ही muthiya मैं आपको दिखा रही हूँ वन बाय वन। देखिए ये हमारा नॉर्मल रेगुलर muthiya जो बनता है गुजरातियों का वही है, और ये है दूसरा वाला हमारा goli muthiya जो हमने अलग अंदाज में बनाया है। सेम चीज़ है लेकिन उसे बनाने का थोड़ा मेथड शेप अलग है, बस वही सेम चीज़ है, लेकिन खाने में भी स्वाद दोनों का अलग पड़ जाता है। आप एक बार इस प्रकार से बनाकर ट्राई करो तो आपको समझ में आ जाएगा दोनों का अंतर, दोनों में क्या फ़र्क है आप समझ जाओगे जब बनाओगे तो। देखिए इस प्रकार से आप बनाएं और एंजॉय करें फ्रेंड्स, मज़ा आने वाली है। देखिए दोनों ही muthiya दिख रहे हैं ना सुंदर। आप इसे लंच बॉक्स में ले जाओ, मज़ा आएगी खाने में। तो देखिए बनकर तैयार है हमारे muthiya। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नए वीडियो के अंदर। Bye bye.